हेना भारत में शादी रस्मों का एहम हिसा है और इसे शुब माना जाता है। क्या हेना सिर्फ शादी रस्मों के लिए सीमित है? नहीं, हेना में कई सारे आउशदी यगुन हैं जो हमारे सेहत के लिए, त्वचा के लिए और बालों के लिए फैदेमंद है। आईए, आज हम आपको हेना के ओल और हेर मस्क बनाना सिखाएंगे। नमश्कार दोस्तों, हेबास कीचन हिंदे में आप सब का स्वागत है। सबसे पहले हेना के हेर ओल बनाएंगे। पहले हेना के पते को धो के अच्चे से सुखा लेंगे। अब मिक्सर जार में दो कप के करीब हेना के पते लेंगे। अब इसमें बिना पानी डाले, इसे दरदरा पिसेंगे। कुछ इस तरह। अब एक कडाई में 300 ml नारियल तेल लेंगे। इसमें हम पिसा हुआ हैना पता डालेंगे और थीमी आज पे अच्चे से मिलाएंगे। लोहे के कडाई इस्तिमाल करने से तेल आईरन कंटेंड को अबसॉब करके बाल तेजी से बढ़ने में मदद करता है। आप देख सकते हैं तेल जागदार बन चुका है और अच्चे से उबल भी आ चुका है। ध्यान रहे तेल जलना जाए। ये परफेक्ट है। अब हम तेल को पूरी तरह से थंडा करके एक कटोरी के उपर मलमल के कपड़े रखके इसमें तेल डालेंगे। हेना बाल जडने को रोक के हमारे बालो को कंडिशन करता है। और इसे निचोट के तेल को अलग करेंगे। हेनन हमारे स्कालप को थंडक देता है और हमारे बालों को मजबुत करता है हनना ओल तयार है हनना को अब नाचुरल हेर डाय की तरह इस्तिमाल कर सकते है आप इस तेल को लगाके एक आदे गंटे के बाद बाल दो सकते है भैतरीन रिजल्ट के लिए हफ़ते में दो बार इस्तेमाल करें अब हम हेन्ना के हेर मस्क बनाएंगे मिक्सर जार में लेंगे एक कप हेन्ना के पत्ते चार पांच गुढ़ल यानी हाई बिसकस के पत्ते एक गुढ़ल के फूल गुडल के पूल और पत्ते बालों के ग्रोध के लिए बहुत ही फाइदमन्द है दो बड़े चमच तही एक चौताई कप टी डिकॉक्षन और इसका बारिक पेस्ट बनाएंगे कुछ इस तरह चाई के काड़ा से बालों में घहरा रंग आता है पर आप चाहो तो स्किप बे कर सकते है हेना के हेर मास्क तैयार है भैतरिन रिजल्ट के लिए महिने में दो से तीन बार इस्तेमाल करे तो दोस्तों कैसी लगी आज के ये हेना के होम रेमिडी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेर केजिए और वीडियो के बारे में हमें कमेंट करना ना भोले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं एक और नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद